नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरी चैनल कॉमिक्स लाइफ में शुरू करते हैं मनोज कॉमिक्स की एक और मज़ेदार कॉमिक्स खूनी शड्यंत्र पार्ट टू दुर्जन दज सक्पका गया कैसी बात कर रहे हैं महराज माला बेटी को फिर से जीवी देख कर भला मुझे खुशी क्यों नहीं होगी लेकिन ताजुब है कि मगरमच के मुझे यह एक बच कैसे गई अच्छा तो तुमें भी सारी कहानी का पता चल गया है मुझे भला क्यों ना पता चलता महराज नगर का बच्चा बच्चा जानता है कि राजगुमारी जी को मगरमच पानी में खींच कर ले गया था हाँ पर इश्वर ने इसकी रक्षा कर ली जानते हो इसे किस ने बचाया नहीं महराज लेकिन वह वीर पुरुष कौन है यह मैं अवश्य जानना चाहूंगा वह उस रोटी चुराने वाले किसान का बेटा है जिसे दस बरस पहले हमने तुम्हारे कहने पर कारागार की सजा सुनाई थी जीवन उसी का बेटा है दुर्जन चोर का बेटा कई पलो तक दुर्जन का बोल नहीं फूटा वह जानता था कि रोटी चुराने की जुर्म में सजा पाने वाला किसान अभी भी कारागार में था ए बुढ़े खड़ा हो आह दुर्जन दतनी बुढ़े का गिरह बान पकड़कर उसे उठाया क्यों अभी तक अकड़ ठिकाने नहीं आई देखा मेरा इंतकाम मुझे लगान न देकर तूने मेरे मुँपर थूख दिया था न देखा वह थूखना कितना महंगा पड़ा तुझे राजा के साले का अपमान करने से पहले तूने जराबी नहीं सुचा था मैं आज भी तेरे मुँपर थूखता हूँ कमीने कोतवाल ने गुसे में भर कर बूढे को मारना शुरू कर दिया और उसे जमीन पर पटक दिया फिर पहरेदार का कोड़ा लेकर सड़ा सड़ उसे पीटने लगा हराम जादे मैं तेरी खाल खीच लूँगा तू सोचता है कि तेरा बेटा राज कमारी की जान बचा कर तुझे कारागार से जीवित अजाद करा लेगा अहां मेरा बेटा कहां है वे है बोड़े की आँखों में चमक उभराई अहां मेरा बेटा जीवित है दुर्जन अब तो मुझे मार मार कर चाहे अद्मरा करते चाहे मुझे जान से मार डाल पर मुझे मेरे बच्चों से मिला दे बस एक बार मुझे मेरे बच्चों से मिला दे अब तो वे पड़े हो गए होंगे कहा है वे तु मुझे उनसे मिलवाएगा न बोल अरे कुछ तो ब भेज़दूंगा उससे मिलने के लिए नहीं यह नहीं हो सकता तूसे नहीं मार सकता दुर्जंदत कारागार से सीधा राजा के पास आया और उनसे जूट बोला महराज वह किसान तो कारागार में विद्रोही हो गया था पांस साल पहले उसने कारागार की दिवार तोड़ कर भागना चाहा था उसकी इस कोशिश में हुई मुठवेड में उसकी गर्दन उड़ा दी गई थी ओ फिर तो मजबूरी है लेकिन पिताजी जीवन को तो अभी भी ढूंडा जा सकता है अगर किसानों की बस्ती में उसका नाम लेकर पूछा जाए तो उसका पता चल जाएग मैं उसे अवश्चे तलाश करवाऊंगा बेटी तुम्हारे जीवन की रक्षा करके उसने मुझ पर बहुत भारी उपकार किया है राजा की अग्या पर राज करमचारी तुरन जीवन की तलाश में जुट गए क्यों भाई इस गाउं में कोई जीवन नाम का युवक रहता ह उसके पिता को रोटी की चोरी की जुर्म में कई बरस पहले सजा हुई थी हाँ हाँ रहता है पर इस समय तो वह जंगल में लकडी काटने गया होगा अक्सर वह जंगल में ही रहता है इधर राज करमचारी जीवन को ढून रहे थे उधर भाई बहन की अलग खिचली पक रही का मुझे तो यह भी लगता है कि कहीं वह अपनी बेटी की शादी ही उससे न करते नहीं ऐसा नहीं हो सकता मेरे जीते जी ऐसा कभी नहीं हो सकता दुरजन दत ने अपनी बहन को समझाया और अगर ऐसा हो गया तो इस राज्जे पर पूर्ण अधिकार करने का तेरा सपना पूर्ण दत नहीं हो सकता दूगी मेरा काम तुझे सतर करने का था बहन बाकि तू जा दे मैं तेरे साथ हूं जैसा तू कहेगी वैसा हो जाएगा भाईया मुझे एक तुम्हारा ही तो सहरा है आखिरकार राज करमचारियों ने जीवन को खोजी निकाला क्यों भाई तुम ही राज कुमारी को छोड़ने महल पर आये थे तुमने ही राज कुमारी के जीवन की रक्षा की थी हां मेरा ही नाम जीवन है पर राज कुमारी के जीवन की रक्षा करने वाला तो भगवान है यह तुम्हारी महानता है भाई जो तुम ऐसा कहते हो नीची आओ महाराज तु उमसे मिलने के लिए बहुत उत्सुक है तुमसे मिले बिना उन्हें एक पल का भी चैन नहीं है वो तो ठीक है पर राजकुमारी तो मुझे दरवाजे पर छोड़ कर ऐसे चुप चाप आपके साथ चली गई थी जैसे मुझे पहचानती ही नहों इस संबंद में राजकुमारी कि क्या बात है मैं कोई यहां का राजा हूं ठेहरो मैं अभी तुम्हारे साथ चलता हूं राजा को जीवन इतना पसंद आया कि उसकी मन में विचार उठा क्यों न अपनी बेटी माला की शादी जीवन से कर दी जाए बेटी इस बहादूर नौजवान ने तुम्हारे जीव संता को जीवन ठुकरा नहीं सका और एक दिन चुब मूरत में राजा ने दोनों की शादी कर दी बेटा तुम्हारी बहादूरी का इससे बड़ा उपहार मैं तुम्हें दूसरा नहीं दे सकता था विवा के बाद जीवन माला के साथ महल में ही रहने लगा इस पर रानी और भी जादा जहर बुझी छुरी की तरह तेज हो गई भाया जल्दी ही अब कुछ करो मुझसे अब और परदाश नहीं होता जब से महराज ने उस किसान के लड़के को अपना दामाद बना कर महल में रखा है तब से उन्होंने मिरक ख्याल ही छोड़ दिया है देहन मुझे त गर दर्की ठोकरे ना खिलाई तो मेरा भी नाम दिपिका नहीं कोई ऐसी तरकीव रड़ाओ बहन कि सांप भी मर जाए और लाठी भी न तूटे दिखा दो कोई त्रिया चरित्र अपने भाई की बास सुनकर रानी सोचने लगी मेरा भाई ठीक कहता है मुझे कोई ऐसा उप जस्त करके रानी कोब भवन में चाले परी राजा को समाचार मिला तो राजा भाजा भागा आया यह क्या माहरानी तुम यहां कोब भवन में क्यों पड़ी हो क्या हुआ कुछ नहीं आप जाईए यहां से इससी तो अच्छा था कि यह दिन देखने से पहले ही मैं मर जाती पर हुआ क्या कुछ बताओगी भी या रोती ही रहोगी किसी ने तुमसे कुछ कहा हो तो बताओ मैं उसकी जुबान खिच लूँगा आप उसे कुछ नहीं कह सकते क्योंकि वह आपका दामाद है राजा चौका क्या जीवन ने कुछ कहा है तुमसे कहा तो नहीं पर उसने ऐ ऐसी कुछ हरकत की है कि उसे कभी माफ नहीं कर सकती राजा के चेहरे पर परिशाने के भाव बढ़ गए साफ साफ कहो क्या बात है जाने लिजे स्वामी कहने से कोई फायदा नहीं होगा और ना ही आपको विश्वास आएका कि जीवन ने मेरा स्त्री धरम नश्ट करना चाह हैं मैंने पहले ही आपसे कहा था कि आपको विश्वास नहीं आएगा लेकिन जिस राज्य में मेरा धरम सुरक्षित नहीं अब मैं वहां एक पल भी नहीं रहूंगी राजा बिना कुछ कहे क्रोच से भरा हुआ वहां से चला गया दूसरी दिन प्राता होते ही राजा ने ज जाएगा और फांसी दे दी जाएगी लेकिन क्यों इन्होंने क्या किया है हमें बताने की इजाज़त नहीं है राजकुमारी जी महामंत्री ने माला को समझाया बेटी कुछ अपराद ऐसे होते हैं जिने सार्वजनिक रूप से नहीं बताया जा सकता इससे राजकुल की चले जाने के लिए कहना कुछ उचिक जान नहीं पड़ रहा है फिर भी यह राज अग्या है अता माननी होगी किसान का बेटा जीवन महल छोड़कर जाने लगा तो माला भी उसके साथ चल पड़ी इस पर राजा ने उसे रोकना चाहा पर वह रुकी नहीं नहीं पिता जी म में बीमार पड़ गया वैद राज महराज की जीवन को खत्रा तो नहीं है महामंत्री जी महराज को गहरा सद्मा लगा है अभी कुछ कहा नहीं चाह सकता दूर्जन दत इसी अफसर की ताक में था एक रात मौका पाकर दूर्जन दत और उसकी साथियों ने राजा को मौत की घाट उतार दिया इतने बड़े राज्ये पर एक बीमार राजा कभी शाशन नहीं कर सकता तुम्हारी जगा परलोक में है आह दूर्जन दत की संकेत पर सैनिकों ने महामंत्री और रानी को भी बंदी बना दिया चलो महराज ने तुम्हें बंदी बनाने का हुक्म दिया है यह क्या पकवास है कौन महाराज तभी दूर्जन दत राजा का मुकट सिर पर लगाए हुए भीतर आया और कुटिलता से मुस्कुराया बहन आज से यहां के महाराज हम ही है तुम्हारे पती को हमने मौत की नीन सुला दिया है और तुम्हारे लिए बंदी ग्रह में बहुत से अटास किया हा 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 मुझे उपदेश देने वाली बहन क्या तुझे अपने पेटे के बराबर दामात पर जूटा लांचन लगाते हुए शरम आई थी भोल दुर्जन पाप और छल कपट से प्राप धन और राज्य अधिक समय तक साथ नहीं रहता यह जिन्दगी चार द दिन की जिन्दगी में अगर मुझे एक दिन का भी राज सुख और वैभव प्राप्त हो जाए तो मेरे लिए वही बहुत है समझे समझ गया तो फिर बोल महाराज दुर्जन दत की जै महामंत्री को अपनी जै बोलते देख दुर्जन दतने खुश होकर आदेश दिया महाम अंत्री को छोड़ दो और रानी को बंदी ग्रह में डाल दो जो अग्या महाराज रानी क्रोध में भरकर चीखने लगी दुर्जन तेरा सर्व नाश हो जाएगा हा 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 दोसरी और माला और जीवन एक दूसरे राज्ये में मजदूरी और बोजा ढोकर अपना पीट पालने लगे प्रिये मेरे लिए तुमने अपना राजमहर का सुख क्यों छोड़ दिया मैं तो पहले भी गरीब था आज भी हूँ मुझे कुछ फरक नहीं पड़ता लेकिन तुम ऐसा न को हो स्वामी आपके साथ ही मेरे जीवन का सुख दुख है कुछ महीनों बाद माला ने एक स सुन्दर पुत्र को जनम दिया प्रिये हम अपनी बच्चे का नाम चंदर किशोर रखेंगे अच्छा नाम है जो आपकी पसंद है वही मेरी है धीरे धीरे चंदर किशोर 4 साल का हो गया माला यात्रियों का एक दल शिवरात्री पर काशी जा रहा है हम भी उनके साथ मुझे उनके दल में लकड़ी काट कर लाने और खाना पकाने में मदद करने का काम मिल गया है अब हम अपने चंदर किशोर के बाल भी काशी में ही उत्रवा देंगे यह तो बहुत खुशी की बात है स्वामी इस बहाने बाबा विश्वनात के दर्शन भी हो जाएंगे लेकिन विधाता को तो कुछ और ही मंचूर था एक रात जब उनका यात्री दल एक जंगल से गुजर रहा था तो डाकों के दल ने उन पर हमला कर दिया खबरता अगर किसी ने भागने की कोशिश की तो मौत के घाट उतार दिया जाएगा बचाओ खामोश चुप चाप अपना लाड़ी से वार कर दिया मेरे जीते जीत तुम इन्हें नहीं लूट सकते आख डाकों ने खेर कर जीवन को पकड़ लिया बहदरो तुम इन्हें लूट लो हम इसे सरदार के सामने ले जाते हैं नहीं छोड़ दो ने मां ये मेरे बापो को क्यो पकड़ रहे हैं यात्रियो को तो लूट लाट कर डाकों ने भगा दिया पर जीवन माला और उसके बेटे को भी सरदार के सामनी ले गए सरदार जीवन तथा माला को देखकर चौका अरे तुम जीवन माला मामा आप डाकों के सरदार हा बेटी तुम्हारे आने के बाद मेरे और महराज के साथ बहुत नहीं बेटी तुम्हारे पिता को महा मंत्री ने माल डाला और नहीं धीरस धरो माला दुर्जन दत ने अपनी बात पूरी की और कहनी को तो राज गद्धी पर रानी को पैठा दिया पर राज काज असल में वही देख रहा है मैंने विरोध किया तो मुझे राज्जी से निकाल दिया तब से मैं यही काम करता हूँ डाका या लूट पार्ट में अपने लिए नहीं करता बलकि उस दुष्ट मंत्री से बदला लेने के लिए और सिपाईयों को तयार करने के लिए करता हूँ हत्यारों के लिए पैसा तो चाहिए ही उस दुष्ट महा मंत्री का इतना साहस मैं उसे खत्म कर दूँगा मामा जी आप आज ही वहाँ चलिए धीरस धरोबेटा अफसर आते ही हम उस महा मंत्री का नाम और निशान मिटा देंगे अब तुम हमें मिल गए हो तुम्हें उस गद्धी के असली हगदार हो मुझे राजगद्धी का कोई मोह नहीं है मामा जी पर उस दुष्ट हत्यारे को मैं नहीं छोड़ूँगा और एक राद दुर्जन दत ने जीवन को साथ लेकर फिरोजाबाद के महल पर आकरमंट कर दिया आगे बड़ो बहादरो एक भी दुष्पन जिन्दा नहीं बचना चाहिए कुछी देर में दुर्जन दत के सिपाईयों ने महल पर कबजा कर लिया और दुर्जन दत तथा जीवन ने महा मंतरी को जागेरा जीवन बेटा तुम इसके साथ तुमें मालूम है यह महराज का हत्यारा है हाँ मुझे मालूम है कि कौन महराज का हत्यारा है मामा ने मुझे सब बता दिया है फिर भी तुम इस हत्यारे के साथ खामोश कमीने हत्यारा मैं हूं या तू और इस से पहले की महा मंत्री अपना बचाव करता दुर्जन ने अपनी तलवार मंत्री के पेट में खुसेर दी ले मर अहां बेटा जीवन महराज का हत्यारा मैं नहीं यह दुर्जन है मैं तो मैं तो आह उसी समय सैनिकों ने जीवन को खेर लिया बंदी बना लो इसे अब देखता हूं कौन मुझे गद्धी से उतारता है मामा यह क्या बत्तमी जी है आह दुर्जन दत ने जीवन की ठोड़ी पकड़कर उसका चहरा उपर किया और कुर्टा से बोला यह ऐसी बत्तमी जी है जमाई राजा जो सत्ता हासिल करने के लिए की जाती है इस दगाबाज महामंत्री ने धोका देकर मेरे हाथ भी आई हुई राजगद्धी को मुझे से छीन लिया था आज यह उसी की सजापा गया है इसका मतलब है महाराज की हत्या महामंत्री ने नहीं तुमने की थी ठीक समझा तुमने बड़ी आसानी से यहां की राजगद्धी मेरे हाथों में आ गई थी पर इस हरामी महामंत्री ने जिसे दया करके मैंने छोड़ दिया था मेरे साथ दगा की और सैनिकों से बगावत करा दी अता मुझे यहां से भागना पड़ा पर मैं अब एक-एक से बदला लूँगा अभी मुझे अपनी उस कलमोही बेहन को भी ढूनना है मेरे जाते ही उसे इस महामंत्री ने आजाद कर दिया था उसी समय एक परदे की आर सी बाहर निकल कर रानी ने एक कंजर फेक कर दुर्जन दत की पीट पिमारा ले मैं आ गई हत्यारे आह पकड़ो इसे सैनिक रानी की और लपके पर तभी जीवन को लाड़ी तान कर उनपर झपटा पीछे हटो वरना एक को भी जिन्दा नहीं छोड़ूगा दुर्जन की प्राण पकेरू उड़ गए सैनिको ने उसी मरा देखकर श्रस्त्र डाल दिये रानी ने जीवन के सामने हाथ चोड़े बेटा मुझे माफ कर दो मैंने तुम पर झूटा नांचन लगाया अपनी भाई की बातों में आकर मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा सलुक किया था बेटा यह राज्ये तुम्हारा है माता इसे तुम ही समभालो मुझे माला और अपने बच्चों के पास लोटना है कहकर जीवन लोट पड़ा तभी राणी ने पीछे से पुकार कर कहा बेटा जाने से पहले क्या आपने बिमार पिता से भी नहीं मिलोगे वे पिछले 14 वर्ष से दो रोटियां चुराने के जुर्म में बंदी जीवन बिता रहे हैं उनका अंसमे निकट है मेरे पिता राणी जीवन को लेकर पंदी क्रह में पहुची पिता जी देखिए मैं आ गया हूँ मैं आपका बेटा जीवन आप कुछ बोलते क्यों नहीं पिता जी जालिमों ने यह क्या दशा बना दी है आपकी राणी सिसक पड़ी बुड़े पिता का सिर जीवन की बाहों में जूल गया तभी जीवन ने उन्हें गोद में उठा कर पाहर जाने के लिए आगे बढ़ा अब इन में कुछ नहीं है बेटा इनका शरीर पूरा हुआ इनकी मौत के लिए भी मेरा भाई दुर्जन ही जिम्मिदार था उसी ने इने फसाया था नदी किनारे जीवन ने अपने पिता की चिता को अगनी दी दूसरे दिन जीवन अपने पिता को जलांजली दे कर अपनी पत्नी और बेटे के पास आया संशेप में उसने माला को सारी कहानी सुनाई और वहां सी चल दिया आओ माला यहां सी चले शायद हमारे भाग्ये में अभी काशी दर्शन नहीं है अब हम कहां जाएंगे मा अपने घर जाएंगे बेटा आओ तीनों नगर में पहुँचे ही थे कि एक रच से उतर कर रानी जीवन के पैरों में गिर पड़ी जीवन मुझ पर दया करो बेटा घर चलो और मुझे शमा कर दो मैं तुम्हारे पाउँ परती हूँ बेटा मुझ पर इतना अत्याचार मत करो बिचित्र द्रिश्य है गंगाराम पटेल ने कहाने समात की और मुझ खोल कर जमाहि ली आह रात काफी हो गई है बुलाखी जी मालिक लेकिन क्या जीवन रानी के साथ जाएगा क्यों नहीं जाएगा अगर सच्ची मन से कोई प्राश्चित करता है तो उसे अवश्य शमा कर देना चाहिए रानी को भी यह एहसास हो चुका है कि वाकई उससे बड़ी भारी फूल हो गई थी बुलाखी उटकर खड़ा हो गया मालिक आप सोये सुबह उटकर फिर सफर करना है मैं जरा नगर तक हो कर आता हूँ इस वक्त इतनी रात गए नगर में जाकर तू क्या करेगा मालिक मैं देखना चाहता हूँ कि जीवन और माना रानी के साथ गए या नहीं तू मूर्ख है बुलाखी यदि वे न भी गए होंगे तो भी क्या इस समय तक वे वहां खड़े होंगे चुप चाप जाकर सोजा सुबा हम उधर से निकलते समय मालूम कर लेंगे हाँ मालिक यह ठीक है गंगाराम पटेल की बात मान कर बुलाखी चुप चाप अपने बिस्तर पर लेट गया पर उसकी आँखों में बहुत देर तक नीन नहीं आई पता नहीं जीवन और माला महल में गए होंगे या नहीं क्या रानी ने उन्हें राजपाट वापस सौम दिया होगा तो यह थी मनोज कॉमिक्स की एक मज़ेदार कॉमिक्स ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बनी रहें मेरे साथ और हाँ मेरी चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद